देप्रपोतनी एकांद्रिशी पर करें महा उपाए जो कि आपकी किस्मत को जगा देंगे और साथ ही आपकी मनोकामनों पूर्ण होंगी इस दिन भगवान विश्णू की पूजा करने का विधान है आप भगवान विश्णू की पूजा करेंगे तो उसे आपको विशेश्वर मिलेगा आप उन्हें उस दिन स्फित रंग की कोई भी मिठाई अरपित कर सकते हैं या आप खीर भी बना कर अरपित कर सकते हैं इसे भी आपकी मनोकामना पूर्ण होंगी और मनोकामना पूर्ण करने के लिए शाम के समय तो उसी माता पर दीपक लगाएं और हमें उनकी पूजा भी करनी चाहिए ताकि हमारी मनोकामना पूर्ण हो हम अपनी मनोकामना की पूर्ती के लिए शिंगार की वस्तवे भी उन पर चढ़ा सकते हैं तो उसी माता का विवहाब भी इस दिन कराया जा सकता है जो की इच्छाओं को पूरन करता है तो विष्णु भुगवान जी पूजा करने से विशेश लाब मिलता है इस दिन और माता तुलसे की भी आप माता तुलसी के पत्तों को भी भुगवान विश्णु पर अरपित कर सकते हैं आपकी इच्छाओं पूर्ण होंगी और आप दीपदान भी कर सकते हैं इस दिन माता लक्षमी भी जिससे प्रसन होती है तो भुगवान विश्णु और माता तुलसी की पूजा करने का विधाने जिससे लक्षमी माता की प्रसन होती है प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू